अध्यात्म ज्योतिष के तमाम दर्शकों को हर हर महादेव। पवित्रतम श्रावण का महीना चल रहा है। हर हर महादेव चारों तरफ गुंजायमान है। शिव भक्ति में लोग लगे हैं और भला क्यों नहीं। देवाधिदेव महादेव वो हैं जो अपने आप तो शमशान में रहते हैं, सुनसान में रहते हैं, अपने आप तो विरागी हैं, तन पर कपड़े भी नहीं हैं, लेकिन इनके शिष्य रावण जैसे स्वर्ण के महलों में रहते हैं। देवाधिदेव महादेव की भक्ति भला कौन नहीं करना चाहेगा। लेकिन इस भक्ति को कैसे हम और शक्ति दे सकें, कैसे इस पूजा अनुष्ठान, व्रत, जप, तप, स्वाध्याय, नियम हम इसको और, और ऐसे आगे कैसे बढ़ाएं कि हम इसका पूर्णतः फल प्राप्त कर सकें। इसके लिए संकल्प की बात आती है। इसलिए आज हम संकल्प की बात करेंगे। और श्रावण ही नहीं, आप वर्ष पर्यंत कभी भी कुछ करते हैं, चाहे नवरात्रि हो, शिवरात्रि हो, आप जप कर रहे हैं, व्रत कर रहे हैं, तप कर रहे हैं, आप अर्चन कर रहे हैं, आप रुद्राभिषेक कर रहे हैं, आप कुछ भी कार्य कर रहे हैं, अगर आप संकल्प के, अ, संकल्प नहीं करते हैं तो उस चीज़ का पूर्णतः फल आपको शायद प्राप्त नहीं हो पाता है, क्योंकि संकल्प पूजा का, कर्मकांड का एक विशेष नियम है। हालांकि यहाँ पर प्रश्न ये भी उठेगा कि क्या संकल्प यानी भक्ति का कोई मतलब नहीं है। भक्ति अलग विषय है और कर्मकांड ज्ञान का विषय है। इसलिए यहाँ पर जब हमें ज्ञान रहता है, हमें भान रहता है, हमें नियमों का पता होता है, तो हमें नियम का वहन भी करना पड़ता है। नियमों को भी यहाँ पर ध्यान में रखा जाना चाहिए और उसको ध्यान में रखते हैं। तो मित्रों, आज हम जो कार्यक्रम में चर्चा करेंगे संकल्प को लेके करेंगे। संकल्प कैसे करते हैं, क्या-क्या पदार्थ इसके अंदर हमको लेना चाहिए, ये डिट-, डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत लंबी नहीं होगी। अगर आप नए दर्शक हैं और पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने का भी ये बिल्कुल एक सही मुहूर्त है। बेल आइकन का बटन होता है उसको भी दबा लीजिए ताकि आगे आने वाली जो नोटिफिकेशन होती है वीडियोस की वो भी आपको प्राप्त हो सके। तो फटाफट हम संकल्प की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> सबसे पहले आपको मैं बता दूं, संकल्प में कोई भी पूजा पाठ जब तक आप कर रहे हैं, आपको, आ, किसी पात्र के अंदर, अर्घ पात्र में, नहीं तो आप हाथ में भी जल ले सकते हैं। संकल्प आपको ऐसे लेना होता है, एक हाथ दाहिने हाथ में रखें और बाएं हाथ को नीचे से लगा लें। सपत्नी का है तो पत्नी बच्चों का भी हाथ आप साथ में लगा सकते हैं। सबसे पहले परमात्मा का तीन बार स्मरण करना है। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। ध्यान रहे संकल्प में हमें क्या-क्या चीज़ें रखनी है। सबसे पहले संकल्प में प्रधान रूप से जल लिया जाता है। उसके बाद गंधाक्षत यानी गंध, अक्षत, पुष्प, दूर्वा और कुछ द्रव्य यानी दक्षिणा आप हाथ में ले सकते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि कई बार इतनी सामग्री ना हो तो क्या हम संकल्प नहीं कर सकते? जब प्रधान रूप से पूजा पाठ का संकल्प होता है, किसी जप तप का संकल्प होता है, तो ये सामग्रियां सब हम पहले से जुटा कर रखते हैं, इसलिए इन सब सामग्रियों को रखना भी अनिवार्य हो जाता है।
लेकिन कई बार ऐसा होता है हम कहीं बाहर हैं, तीर्थाटन में, बाहर प्रवास क्षेत्र में, और ये सारी व्यवस्थाएं उस समय तत्काल में हमारे पास उपलब्ध नहीं है। तब देश काल प्रस्तुति के अंदर आप सिर्फ जल लेकर भी संकल्प कर सकते हैं। हो सकता है कई बार जल भी ना हो, आप संध्योपासना आदि पूजा पाठ नियमित दैनिक पूजा कर रहे हैं, तब भी संकल्प करना अनिवार्य होता है। हो सकता है तब आपके पास जल भी ना हो, तो इसलिए मानसिक संकल्प का प्रावधान हमारे यहाँ मिलता है। आप सिर्फ मन से संकल्प कर सकते हैं। हालांकि मानसिक पूजा का भी विधान है, मैं उसके लिए कभी फिर फुर्सत में चर्चा करूंगा। तो आपको जल लेना है, और आपने देखा होगा कई बार पूजा पाठ के बीच बीच में भी संकल्प लेना होता है, तब भी आपको सारी सामग्रियों की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ आप जल लेके दूसरी बार संकल्प कर सकते हैं। अब देवाधिदेव महादेव के पावन पर्व पे आप लोग संकल्प कर रहे हैं, तो आप इसको नोट कर लीजिए कैसे आपको संकल्प करना है। आप पहली बार दो चार बार इसको श्रवण करेंगे, पढ़ेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। मैं संक्षिप्त में बहुत शॉर्ट से शॉर्ट में आपको मैं बता रहा हूँ, और अगर आप चाहें तो वीडियोस को चला सकते हैं, उसके बाद आप साथ में पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीन शॉट भी आप लेकर के रख सकते हैं वीडियो का। तो आपको तीन बार विष्णु का उच्चारण करना है भगवान के नाम का। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। अद्य श्री ब्राह्मणोनि द्वितीय अपरार्धे श्री श्वेत वाराह कल्पे वैवस्वत मनमंत्रे अष्टाविंशतितमे कलयुगे कली प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भौरलोके भारतवर्षे भरतखंडे। आपने इतना बोलना है। उसके बाद अपना जो बौद्धावतारे विक्रमादित्य संवत्सरे, जो संवत्सर है उसका आपने नाम लेना है। संवत्सर इस समय चल रहा है कालयुक्त, ठीक है। और कालयुक्त संवत्सर का आपने नाम लेना है। उससे पहले आप अपने भारतवर्ष में कहाँ रहते हैं, अपने राज्य का नाम लेना है। जैसे कि मैं इस समय उत्तराखंड में हूँ तो मैं वहाँ पर मेंशन करूँगा उत्तराखंड राज्य, उसके बाद देहरादून जनपदे, और आप जहाँ पे भी हैं अपना जनपद का नाम, अपने क्षेत्र का नाम, अगर मंदिर में है तो देवालय, अगर घर में है तो मम गृहे, स्वगृहे, इस तरह से आप कह करके मेंशन करेंगे। उसके बाद देव सन्निधो, आप भगवान के सानिध्य में, माँ गंगा के तट में तो गंगा, माँ गंगायाम समीपे, माँ गंगायाम दिग्भागे, ठीक है, पश्चिम तटे, पूर्व तटे, जहाँ पे भी आप बैठे हुए हैं, जिस भी नदी के तट पे आप वहाँ का उच्चारण कीजिए। कोई प्रसिद्ध आदि मंदिर या किसी धाम में आप हैं तो आप वहाँ का मेंशन करें, ठीक है। उसके बाद कालयुक्त नाम संवत्सरे भुवन भास्करे दक्षिणायने, दक्षिणायन और उत्तरायण की आप जानकारी आपको है ही नहीं है तो आप पंचांग में सब लिखा रहता है, आप उसके अनुसार पढ़ सकते हैं। पंचांग आप आजकल जो है डेली पंचांग होते हैं उनको भी आप देख सकते हैं। तो <clears throat> आपने जो है यहाँ पर मेंशन करना है कि दक्षिणायने है तो दक्षिणायन, उत्तरायण है तो उत्तरायण। अभी जैसे इस समय आपका दक्षिणायन स्टार्ट हो चुका है तो आपको इस समय बोलना है दक्षिणायने। उसके बाद आपका जो महीना उस समय चल रहा है, जैसे कि अभी श्रावण मास चल रहा है तो आपको बोलना है श्रावण मास है, ठीक है। उसके बाद जैसे कि आज तिथि है, आज चतुर्थी है, तृतीया के बाद चतुर्थी लग गई थी तो आप चतुर्थ्याम सुपुण्य तो कृष्ण पक्ष है तो कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष है तो शुक्ल पक्ष, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर शुक्ल पक्ष की चतुर्थी है तो आपको पहले मास, फिर पक्ष और फिर तिथि। जैसे कि उदाहरण के लिए श्रावण मासे कृष्ण पक्षे और अद्याम चतुर्थ्याम सुपुण्य तो हम, ठीक है। बार जो होगा बुधवासरायण मितवासरे, जो बार है आपको बार का संकल्प लेना है। और अगर आपको तिथि, नक्षत्र, करण अगर ये सब याद हैं तो आप इनको भी बोल सकते हैं। और अगर इतना याद नहीं है तो उसकी आवश्यकता आपको नहीं है, आपको सिर्फ वार और इतना कह करके आपको छोड़ देना है। उसके बाद अपना गोत्र आपको उच्चारण करना है, ठीक है। उसमें जैसे कि हमारा भारद्वाज गोत्र है तो मैं इस समय कहूँगा भारद्वाज, भारद्वाज गोत्रीय आचार्य आशीष श्रवणहम। इसमें ब्राह्मण जो हैं वो अपने आप नाम के आगे शर्मा लगाएं, यानी शर्मणाहम। अगर क्षत्रिय हैं तो वर्मा लगाएं, वैश्य हैं तो वो गुप्त लग, गुप्तोहम लगाएं, गुप्ता लगाएं यानी गुप्तोहम। और अगर शूद्र हैं तो आप दासो अहम कह करके आप जो है संकल्प करेंगे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप उसका ध्यान देंगे, संकल्प में ये चीज़ें आपको ऐसे मेंशन करनी होती है। तो इसमें यहाँ पर ये नहीं है कि छोटा और बड़ा, लेकिन <clears throat> आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो ये ठीक हो गया। आ, तो जैसे कि आ, उसके बाद आपको आप क्या कर रहे हैं आपको ये मेंशन करना है, ठीक है। तो आप अपना नाम ले लेंगे, अपने गोत्र आदि का नाम ले लेंगे। उसके बाद सकल मनोरथ सकल मनोरथ सिद्ध्यर्थम या सर्वारिष्ट शांति निमित्तकम, ठीक है ना। मैं अपने जो उपद्रव जीवन में हैं, जो आदि दैविक, आदि भौतिक, आध्यात्मिक जो ताप हैं उसकी शांति के लिए और सर्वारिष्ट शांति निमित्तम सर्वमंगल कामनाया, ठीक है ना। श्रुति स्मृति प्राणोक्त फल प्राप्त्यर्थम मनस्थित कार्य सिद्ध्यर्थम, अपने मन के जो संकल्प हैं उनको वहाँ पर आप मेंशन करेंगे कि मैं इन इन कामों के लिए ये सब कर रहा हूँ, किसी ग्रह शांति के लिए कर रहे हैं तो वहाँ पर उस ग्रह का नाम लेंगे उसके शांति के लिए। और विशेषतया आप जो है भगवत प्रीत्यर्थम, और उसके बाद अगर आप पाठ कर रहे हैं तो वहाँ पर पाठ का नाम लेंगे, जैसे कि रुद्राज अष्टाध्यायी पाठम हम करिष्ये, विष्णु सहस्त्र नाम पाठम हम करिष्ये। तो इस तरह से जो है जप कर रहे हैं तो महामृत्युंजय जपम अहम करिष्ये, व्रत कर रहे हैं तो वहाँ पर व्रत का, दान कर रहे हैं तो वहाँ पर दान का, उन उन चीज़ों का वहाँ पर जो है मेंशन करना चाहिए। तो इस प्रकार से संकल्प होता है और उसके बाद आप यह संकल्प भगवान गणपति के चरणों में समर्पित करें और फिर प्रणाम करें। तो ऐसा ये संकल्प का विधान है। आशा करता हूँ आपको यह कार्यक्रम अच्छा लगा होगा। कोई प्रश्न होता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं संकल्प से संबंधित। मिलते हैं फिर अगले कार्यक्रम के साथ, तब तक के लिए मैं दीजिए इजाज़त। हर हर महादेव।